इस बाईक में double symbol है कुछ बाइक में single symbol होता है यह तीर देख्या लगाना पड़ेखा यह वाला तीर जो है इस थिकेसे लगाना एक तीर इधर आ गया तो अब सामने वाला में दिखाता हम इस तीर इधर भी एक तीर है इधर भी एक तीर है यह ब्ल्गुल परफेक्ट हो गया इस तरही के से हम बात करते हैं जिछे मेरे पास 156 पलसर आइब ही इस तरीके से तो यह हमारा विल्कुल लास्ट हो चुका है तो इससे भी पता चल जाता है कि हमारा क्लस्ट जल चुका है सिंपली यहाँ पर आप देख पार हुआ है कलस्ट तो बिल्कुली नॉर्माल है टाइट नहीं है तो अब हम इसका फटा-फटा वेल निकालते हैं उसके किसे ठीक है अलेंगे काला हो चुका है लेगिन जितना रहना चीह उतना वैल निकल गया है फिर भी कलस्ट डॉट डॉन हो चुका है तो चलिए हम खलच खुलते हैं तो सिंपली जो है मैं सब यह आट का बोल्ट खोलना पड़ेगा और एक स्कूरूप होता इसको भी खोलना पड़ेगा तो चलिए खोन देते हैं कि अ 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 कि तो सिंपली हमारा ये कभर बाहर हुई चुका है ठीक है और ये ठीक है हमारा यहां पर लगावा इस्टे से आपको ध्यान देना बेरिंग के साथ पसावा ठीक है अब इसका हम प्रोपर त्रीके से कलच को बाहर करते हैं ठीक है इसका अपको ध्यान रखना है अगर यह नहीं रहेगा तो वह लिंजय की ऊपर नहीं चड़ पाएगा ठीक है चलिए सबसे पहले वेट को खोलते हैं उसके बाद कलच को बाहर निकलते हैं कि अपर इस वेट में उल्टा गुना नहीं होता है जिस तरीके से सिंपल रहता है से मज़ उसी तरीके से यह खुलेगा यह हमारा बाहर आगया एक मिनट होता है और यहां पर वार्षा लेटी गए वेट हमारा बाहर आ गया अब हम इसको खोल लेते हैं कि सिंपल यहां यह चारो बुल खोल चुका है जिसको बाहर निकाल लिए और उसके गड़िया चारो सप्रिंगों की चलेंगे इस तरीके से और उसके बाद हम आपको बताते हैं कि इसके अंदर जुबुना होता है हमारा उल्टा होता है और अब इसमें यह भी आपको कर दो कर दो कि सिंपली अब हम इस तरह के से बाहर ले लेते हैं इसको ठीक है आपको हम दिखा देते हैं कि यहां पर एक वार्शल है इस वार्शल को यहीं पढ़ रहने के लिए दिना है कि अधर पांच कर दो पांचों का पांचों जो है उतना बुरी तरीके से तो नहीं जला है लेकिन मतलब जल चुकी है उसके बाद यह हमारा चार प्रेसर प्लेड होता है ठीक है अभी हम सिंपली सिर्फ ट्लस प्लेड ही डालेंगे और वो चीज में आपको बता रहा था कि इसके अंदर डबल तीर दे दिया है यह की सेट एक उससे ठीक है तो दोनों तीर को आपको देखके यह लगाना है कि इसके अंदर भी दोनों तीर जो है दिया हुआ है तो यह तीर को अभी देखके हम लगाएंगे तो चलिए सब से कलस्प्रेट लाते हैं फिर उसके बाद लगाते हैं जयन्मेन कलस्पेट आग यह है सास सो नीगजाज का जेंड मान है तो चलिएज अब हम इसी को लगाते हैं और इसमें जो है आप अपाचि अा टियार्ट वंसी होगामरा सत्वाइब फ्रेसर प्रेत दया न bullish तो आपको बता देते हैं यह जो सिंबॉल अब डवल सिंबॉल दिया गए एक सिंबॉल इधार है दुसरा तीर इधर है तो एक यहां पर आप देख पार होंगे एक सिंबॉल इधर है एक सिंबॉल इधर है यह इनकि इस बाइक में डवल सिंबॉल है कुछ बाइक में सिंगल सिंबॉल होता है तो यह तीर तरह था सेम प्रोसेस वहीरा और जिस तरह किसे कंपनी फिट करती है सेम वैसा ही वा तो चलिए वह उसको किन कर देते हैं इसी तरीकिस अप लगाना इससे क्या हो प्लेक्ट भार नहीं बिलेगे कित लगान देना उसके बाद ये त्रीफे से लगा देना है कि अ करें चार ट्रीट एक डालना और ये ये नए नया मोडल में इसी तरीके से यूज़ किया जाता है आप यहां पांच को पांच नहीं डाल सकते उससे क्या होगा पिक अप में अंतर आ जाएगा ठीक है तो इसी तरीके से सैट करना है उसके लगा देना है और इसके अंदर जो होता है हमारा उल्टा गुना होता है इस नट को हम टाइट कर देते हैं इसी पली इसके उनदर उल्टा गुना होता है और इस चीच को समझने के लिए यहां पर आपको देख लेना यहां पर एक सिंबोल होता है करना कि इसको रुटा सैट करना है इसी स्निके से टैट करेंगे तुम सब साथ कुत्रा करें लाइट लाइट को पटन पेतर लगा देना हम जाएट पेट उड़ाना के लाइट पेट मार देगे लाइट जो सिंपल ही है जो हमारा पुलर है इसी पुलर को लगा देना इस जो कि दो, एक लाइट टूँ्झे टूचल करुदे इस यह है जाएट, भाइट, एक दाट, पहरा पेट, पेट। हिर जोओ, जोग्रल चिले यार जो, जोत करुछे साथ, तुम्य करना है, कचल दिलेसे है थी जोग्याट को एating मद्र 550 जो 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 जोगडेट परना कुछ भीकिस है अब सिंपलिए वेट को लगा देंगे युँरु सलोथिया Gleich सफ़ाँ जौई इस शिरक्री लादने शेवाद लोनेश पर गढ़ा कर शेओ इसके लोना को यहाद हिवाद ूपर conservatives⑤ अचला बीद अचलाओ। आपो नीघ करें घ्र आपके जाँ है आपके जापके अचलाओ। आना प्लोक्षेट चालाओंट पारिक भीकळा, गाच मूल करके पारिक बार कोना जापके पालाओव। यह बिल्गूर फुल टाइट हो गया है अब इसका हम कवर को लगा देते हैं इस तरी के से अब सिंपली हमारा यह बेरिंग है रिठेसरी है ठीक है इसको इस तरी के से यहां पर लगा देना है कि चलिया वूम्स को लगा देते हैं कि अब यह सब चलिया लग चुका है इस तरी के से वोल्ट लगा कर टाइट कर देना अब बाइक जो है बिल्कुल प्रोपर तरीके से कंप्लीट हो गई और मैं आपको अड़ेस्टर दिखाता हूं यह अब देख पार हो में कितना बाहर की में अगर यह ड़ेस्टर यहां तक आ जाती है यानि खतम हो जाता है इस तरीके से तो क्या होता है कलेश प्रोप यहां से पता चाहिता जह सा कि कहतम है और कलाच आपको सिंपली इस तरीके से रखना है आप देख पार होंगádengah इतना सा गेफिंग आपको रखना उससे क्या होगा क्लेस्परेट बिल्कुल भी नहीं जलेगी और यह अच्छे से कंप्लीट हो गई अब कोई तरह का दिक्कात नहीं है नेस्ट वुडियो में मिलता है जब तक के लिए थैंक्स बाबार